Hello everyone, welcome to food physiology with Dhwani. आज हम बनाएंगे rasam vada. बहुत ही इजी एंड सिंपल रेसिपी है और उतनी टेस्टी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले rasam के लिए मसाला प्रिपेयर करेंगे। उसके लिए चार से पाँच कलियाँ लहसुन की ले, उसमें थोड़ा सा Ginger और साथ में आधा प्याज को ले ले। अब उसमें वन टीस्पून Coriander, वन tsp जीरा, वन tsp Black pepper को डालकर उसे अच्छे से कूट लीजिए और एक दरदरा सा पेस्ट तैयार कर लीजिए। हमारा मसाला रेडी है। अब हमें तीन बड़े साइज़ के टमाटर को धो के छोटा-छोटा चॉप कर लेना है। अब एक कढ़ाई ले, उसमें वन टेबलस्पून तेल को गरम कर ले। उसमें आधा चम्मच राई डालें, साथ में थोड़े से कड़ी पत्ते, Hing और मेथी डालकर तुरंत तैयार किया मसाला ऐड कर ले और उसे धीमी आंच पर एक मिनट के लिए सौते करें। ज़्यादा उसे नहीं चलाएं वरना मसाला जल जाएगा। अब उसमें सारे चॉप टमाटर को ऐड कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा नमक डालकर टमाटर को थोड़ा सॉफ्ट होने देंगे। उसके लिए टमाटर को थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। आप देख सकते हैं टमाटर एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम टमाटर में वन टीस्पून के करीब कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा Coriander ऐड करेंगे। धनिए को उसकी डंठल के साथ ही ऐसे तोड़कर डालें, उससे फ्लेवर अच्छा आता है। अब मैंने हाफ कप tuvar daal को बॉईल कर लिया है, वो हम इस टमाटर में डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब लगभग दो बड़े चम्मच इमली को पानी में भिगो लिया था, उसका पल्प निकाल कर इस rasam में ऐड करेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके डालें, जितना आपको rasam खट्टा पसंद है उस हिसाब से। अब rasam में दो ग्लास के करीब गर्म पानी ऐड करेंगे। अब साथ में एक चम्मच के करीब गुड़ ऐड कर लेना है, खटास को बैलेंस करने के लिए। अब उसे थोड़ी देर पकाने के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें। Rasam एकदम रेडी है। अब हम vada के लिए बैटर तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने दो कप urad daal को सात से आठ घंटे के लिए पानी में भिगो रखा था। अब इस दाल को मिक्सचर में बिना पानी के पीस लेना है और उससे परात में निकाल लीजिए और दाल को अच्छे से फेंट लेना है ताकि बैटर एकदम एरी और फ्लफ़ी बन जाए।
वड़े का बैटर रेडी है या नहीं, वो चेक करने के लिए थोड़े से बैटर को पानी में डालिए। अगर वो फ्लोट कर रहा है तो बैटर हमारा तैयार है। अब उसमें थोड़ा सा नमक, जीरा, Green chili पेस्ट और Coriander डालकर बैटर को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक साइड तेल को गरम करने रख दीजिए। तेल एक बार गरम हो जाए तो उसे धीमी आंच पर रखकर मीडियम साइज़ के वड़े बनाकर फ्राई कर लीजिए। वड़े को हल्का सा गोल्डन होने तक ही फ्राई करें। अब सारे वड़े तैयार है तो उसे हम rasam के साथ सर्व कर लेते हैं। एक बोल में rasam को ले लीजिए और ऊपर से वड़े को डालकर उसे गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। अगर आपको rasam vada की ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.